कर्क राशि कर्क राशि वाले जातकों के लिए ये आने वाला सप्ताह मिला जुला रहेगा। अगर आप अपने प्रेम जीवन की दृष्टि से देखें तो उसमें थोड़ी सी निराशा और परेशानी आ सकती है, इसीलिए आपको संभल कर चलना होगा और आपको अपने लव वंस को, अपने पार्टनर को अपने प्यार का इजहार करना होगा और उनको एहसास दिलाना होगा कि वो आपके लिए बहुत ही स्पेशल है, तभी आपका प्यार निखर पाएगा। यह सप्ताह दरमियान जातक को बहुत ही संयम से काम लेना होगा, वरना आपके बनते काम भी बिगड़ सकते हैं और रिश्ते भी खराब हो सकते हैं। यह सप्ताह दरमियान ऐसा भी हो सकता है कि आपका अपने लव वंस पर से और अपने पार्टनर पर से विश्वास हट सकता है या फिर विश्वास कमजोर हो सकता है। इसीलिए आपको जितना हो सके एक दूसरे पर विश्वास रखना है और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपस में तुरंत ही बात कर देनी है और प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ला देना है, जिससे आपका रिश्ता खराब होते हुए बच जाएगा। यह सप्ताह दरमियान आपको किसी परेशानी की वजह से मेंटल स्ट्रेस हो सकता है। यह सप्ताह दरमियान जातक का मन थोड़ा सा उदास रह सकता है। यह सप्ताह दरमियान जातक को ज्यादा नहीं सोचना है और शांति से और धैर्य से काम लेना होगा। यह सप्ताह दरमियान जातक किसी बात को लेकर बहुत ही चिंतित रह सकते हैं, इसीलिए जातक को मेंटल स्ट्रेस बढ़ सकता है। इसीलिए हो सके तो मेडिटेशन कीजिएगा, जो आपके लिए लाभदायी साबित होगा। यह सप्ताह जो लोग नौकरी कर, कर रहे हैं उनके लिए लाभदायी साबित होगा। यह सप्ताह दरमियान जातक की आर्थिक स्थिति में थोड़ा सुधार हो सकता है, लेकिन साथ ही में आपके खर्चे भी बढ़ेंगे, इसीलिए सब कुछ मैनेज करके चलना पड़ेगा। सब कुछ मैनेज करके चलिएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यह सप्ताह दरमियान जातक का लकी नंबर नाइन रहेगा और उनका लकी कलर मरून रहेगा। यह सप्ताह दरमियान भगवान गणेश जी की पूजा आपके लिए लाभदायी साबित होगी।